समय रहते आप अपने बालों का विशेष ध्यान रखें तो आपके जो सफ़ेद बाल हो गए हैं, समय से पहले जो सफ़ेद हुए हैं, जो premature white hairs हैं, वो धीरे धीरे करके काले हो जाते हैं और आपको डाई लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती आगे। लेकिन अगर आपके बाल सफ़ेद होना शुरू हो गए हैं, आप 18 साल के हैं, 20 साल के हैं, फिर भी अभी आपके बाल स्टार्ट हो गए हैं वाइट होना, जो कि बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं है, क्योंकि इतनी कम एज में तो बाल सफ़ेद होते नहीं। लेकिन अगर आपके हो गए हैं फिर भी आप ध्यान नहीं रखते अपने बालों का, तो आगे चल के आपको सिर्फ डाई के भरोसे ही अपने बालों को काला बनाना होगा। लेकिन अगर अभी से आप अपने बालों का देखभाल करना शुरू करते हैं तो आपके बाल बहुत जल्दी काले हो जाएंगे और नेचुरल तरीके से काले हो जाएंगे, क्योंकि आपके बालों का सफ़ेद होने की ये उम्र है ही नहीं। इसीलिए premature hair greying को आप ट्रीट कर सकते हैं अगर उनका आप विशेष ध्यान रखें तो। ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ये कोई डाई नहीं है, लेकिन विद टाइम इसे लगातार यूज़ करते रहिए तो धीरे धीरे करके ये आपके हेयर फॉलिकल में जो पिगमेंट सेल्स हैं उनमें अच्छे से मेलानिन बनाना शुरू कर देती है और आपके बाल नेचुरल तरीके से काले हो जाते हैं। लेकिन जैसे कि मैंने बता दिया कि ये कोई डाई नहीं है तो आपको तुरंत रिजल्ट नहीं मिलेगा। ऐसा नहीं कि आपने इसको लगाया सारे बाल काले हो गए, ये डाई तो है नहीं, तो विद टाइम काम करती है। साथ ही आपको अपनी डाइट का विशेष ध्यान रखना है, क्योंकि कुछ पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनकी अगर कमी हो गई आपकी बॉडी में तो आपके बाल सफेद हो जाते हैं समय से पहले। जो रेमेडीज आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ये सिर्फ आपके बालों को काला बनाने का ही काम नहीं करते, आपके बालों को काला भी बनाते हैं, उसके साथ साथ आपके बालों को लंबा घना मजबूत होने में बहुत ज्यादा हेल्प करते हैं। नमस्कार, मैं हूं गरिमा और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। इस तरीके की बहुत सारी वीडियो मैं शेयर करती रहती हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। इस तरीके की बहुत सारी यूजफुल रेमेडीज मैं हमेशा आप लोगों के साथ शेयर करती रहती हूँ एवरी संडे, ट्यूसडे, वेंसडे और फ्राइडे को। तो अगर आप इस तरीके की रेमेडीज देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपसे मेरी वीडियो मिस ना हो जाए। और आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी रेमेडीज अच्छी लगती हैं, यूजफुल लगती हैं, तो बिना लाइक किए मत जाइएगा। लाइक करने में ज़्यादा कुछ नहीं करना होता, सिर्फ एक क्लिक करना होता है, लेकिन एक क्लिक से मुझे पता चलता है कि आपको मेरी रेमेडीज अच्छी लगती हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो बिना लाइक किए मत जाइएगा। अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं।
इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले आपको चावल लेना है। चावल हम सबके किचन में ईजिली अवेलेबल होता है, लेकिन हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है ये ईजिली अवेलेबल इंग्रेडिएंट। ये हमारे बालों को काला बना के रखता है, साथ ही साथ हमारे बालों को शाइनी बनाता है, लंबा होने में भी हेल्प करता है। चावल के अंदर बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं। इसके अंदर विटामिन ई, विटामिन बी पाया जाता है, प्रोटीन पाया जाता है, फेरुलिक एसिड पाया जाता है, इसेंशियल अमीनो एसिड्स होते हैं, बहुत सारा इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट होता है, इनोसिटॉल पाया जाता है। ये सारे ही एक्टिव इंग्रेडिएंट मिलके हमारे बालों को रिग्रो भी करते हैं, हमारे बालों का पिगमेंट भी प्रिजर्व कर देते हैं, जिससे कि हमारे बाल लंबे समय तक काले रहते हैं। देखिए, चाइना में एक विलेज है जहाँ पे याओ वीमेन रहती हैं। उन लोगों के बाल, सबके बाल कम से कम सत्तर साल तक काले बने रहते हैं, जल्दी सफ़ेद नहीं होते, और उन लोगों के बाल घने भी होते हैं और वो लोग राइस का ही यूज़ करते हैं अपने हेयर केयर में।
अब जो दूसरी चीज़ है ये है फेनुग्रीक सीड, जो कि ईजिली अवेलेबल होती है, हमारे बालों के लिए बहुत अच्छी है। बहुत ज़्यादा मात्रा में आपको नहीं लेना है, तीन चार चम्मच के बराबर इसका इस्तेमाल कर लेना है। ये भी हमारे बालों को लंबे समय तक काला बना के रखती है, premature hair greying को ट्रीट करती है, बालों को रिपेयर करने का काम करती है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारा म्यूसिलेज फाइबर होता है जो हमारे डैमेज बालों को रिपेयर करता है, फर्दर डैमेज से हमारे बालों को प्रोटेक्ट करता है। बहुत सारा लेसिथिन होता है इसके अंदर जो हमारे बालों की लंबाई को भी इंक्रीज करता है, उसके साथ साथ हमारे बालों को समय से पहले सफ़ेद नहीं होने देता। अब जो अगला इंग्रेडिएंट है ये है कलौंजी सीड। आपको तीन चम्मच के बराबर, चार चम्मच के बराबर कलौंजी सीड का भी इस्तेमाल करना है। कलौंजी सीड के अंदर भी बहुत सारे न्यूट्रिएंट होते हैं जो हमारे हेयर फॉलिकल्स को एक्टिवेट रखते हैं, हमारे हेयर फॉलिकल में मौजूद पिगमेंट सेल्स को लॉस नहीं होने देते, रिड्यूस नहीं होने देते, जिससे कि हमारे बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होते, बहुत लंबे समय तक काले बने रहते हैं। तो देखिए, एक होता है कि हमारे बाल सफ़ेद हो गए हैं तो हमारे बाल वापस से धीरे धीरे करके काले होंगे अगर प्रीमेच्योर तरीके से सफ़ेद हुए हैं तो। और दूसरा इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि ये आपके बालों को लंबे समय तक काला बना के रखता है। अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो जल्दी आपके बाल सफ़ेद नहीं होते, आपके बालों का पिगमेंट भी प्रिजर्व करता है, मेलानिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज भी करता है। अब इसमें मैंने थोड़ा सा ड्राई आंवला यूज़ किया है। उसके बाद इसमें कोई भी एक साइट्रिक पील ले लेनी है। मैंने यहाँ पे ऑरेंज का छिलका लिया है, आप चाहें तो नींबू का छिलका भी ले सकते हैं, अनार का छिलका भी ले सकते हैं, मौसमी का छिलका भी ले सकते हैं। देखिए, जो आंवला होता है ये बहुत ही ट्रेडिशनल आयुर्वेदिक रेमेडी है premature hair greying को ट्रीट करने के लिए, बालों को लंबे समय तक काला बना के रखने के लिए, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट भी होते हैं, मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं जो हमारे बालों को समय से पहले सफ़ेद नहीं होने देती। अगर मैं साइट्रिक पील की बात करूं, स्पेशली ऑरेंज के छिलके की बात करूं, तो इसके अंदर बहुत सारा विटामिन सी पाया जाता है, एंटीऑक्सीडेंट जो हमारे बालों में होने वाले ऑक्सीडेटिव डैमेज को ख़त्म करता है, हमारे बालों को ऑक्सीडेटिव डैमेज से बचा के रखता है, जिससे कि हमारे बाल समय से पहले सफ़ेद नहीं होते। अब इसमें आपको पानी डालना है। पानी डालने के बाद पूरी रात भर के लिए इसे छोड़ दीजिए। शाम को प्रिपेयर करिए, पूरी रात भर के लिए छोड़िए। नेक्स्ट मॉर्निंग हम लोग इसे अपने बालों में यूज़ करेंगे। इसे यूज़ करने का तीन तरीका मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ, ठीक है। जो पहला तरीका है उसमें इसको आप अपने बालों में लगा के छोड़ दीजिए। जो दूसरा तरीका है उसमें सिर्फ आपको इसे स्कैल्प में लगाना है। जो तीसरा तरीका है उसमें आपको इसे पूरे बालों की लेंथ में लगाना है, स्कैल्प में भी लगाना है। सबसे पहले वाले तरीके में क्या करना है कि थोड़ा सा जो ये कॉन्सेंट्रेटेड वाटर है, राइस वाटर, ये ले लेना है। आप देखिए बहुत ज़्यादा नहीं है, सिर्फ दो तीन चम्मच है ये। अब मैं क्या करूँगी कि इसको साइड में करूँगी। अब हमें एक मग के बराबर पानी ले लेना है। ये नॉर्मल वाटर है, हार्ड वाटर नहीं होना चाहिए, ठीक है। हार्ड वाटर से हमारे हेयर लॉस बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए अगर आपके यहाँ हार्ड वाटर आ रहा है तो उस प्रॉब्लम को आप सॉल्व करिए। स्ट्रेनर अपने शॉवर में लगा लीजिए तो उससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब देखिए मैंने ये जो राइस वाटर था ना, थोड़ा सा दो तीन चम्मच के बराबर कॉन्सेंट्रेटेड वाला, उसको इसमें डाल दिया, अच्छे से मिक्स कर लिया।
थोड़ा सा और इसमें मैं पानी डालूंगी क्योंकि जो राइस वाटर है ना बहुत ही ज़्यादा डाइल्यूट होना चाहिए, क्योंकि हम लोग इसे अपने बालों में लगा के छोड़ने वाले हैं इसलिए। और बहुत बहुत थोड़ा सा मैंने राइस वाटर इसमें डाला है, दो तीन चम्मच के बराबर ही। अब ये जो बची हुई चीज़ें हैं इन्हें हम लोग दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। जो पहला पार्ट है वो उसमें आपको बहुत थोड़ा सा इसे लेना है, थोड़ा सा राइस वाटर भी ले लेना है। जितना राइस वाटर बचा है इसमें अभी वो सारा इसमें ले लीजिए आप, ठीक है, क्योंकि अभी हमें राइस वाटर का काम नहीं है। तो जो राइस वाटर बचा हुआ है अच्छे से मैं स्ट्रेन कर लूँगी इसमें, इस कटोरी में। अब ये जो ऊपर बचा हुआ रेजिड्यू है, जो फेनुग्रीक सीड है, राइस है, आंवला है, ऑरेंज का छिलका है, ये जो चीज़ें हैं ये इसमें डाल देनी है। थोड़ा सा हम लोग इसमें यूज़ करेंगे और थोड़ा सा हम लोग बाद में दूसरे तरीके से इसे प्रिपेयर करने वाले हैं। दोनों ही तरीका बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ ये वाली रेमेडी फॉलो कर लेंगे, आपके बाल लंबे समय तक काले बने रहेंगे, रिग्रो भी करेंगे, आपके बालों की थिकनेस भी मेंटेन रहेगी। तो आपको क्या करना है कि इसमें थोड़ा सा बाकी जो चीज़ें बची हैं उनको भी इसमें डाल देना है। राइस वाटर को यूज़ करने के साथ साथ बाकी जो चीज़ें बची हुई हैं अभी इस कांच के बॉटल में, उसे हमें इस लोहे के कढ़ाई में डाल देना है, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने इसको दो पार्ट में डिवाइड कर लिया था। लोहे की कढ़ाई में जब आप डाल रहे हैं तो इसमें राइस वाटर का काम नहीं है, इसीलिए जो राइस वाटर है उसको अलग कटोरी में निकाल लीजिएगा। ये जो चावल आप देख रहे हैं ना, ये पूरी तरीके से येलो हो चुका है, मतलब कि सारी चीज़ों का एसेंस बहुत अच्छे से रिलीज हो चुका है। तो अभी क्या करना है, ये जो लोहे वाला बर्तन है इसे हम लोग साइड में कर देते हैं। सबसे पहले हम लोग इस वाली रेमेडी को प्रिपेयर करते हैं। तो इसके लिए आपको इसमें एक अनियन डालना है, दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें और इसमें यूज़ होनी है। तो देखिए बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हम लोग हेयर रिग्रोथ के लिए अलग रेमेडी फॉलो नहीं करना चाहते, बालों को काला बनाने के लिए अलग रेमेडी फॉलो नहीं करना चाहते, कोई ऐसी रेमेडी बनाए बताइए जिसमें कि एक ही में हमारा सारा काम हो जाए। तो ये वाली रेमेडी आप फॉलो कर लेंगे ना, आपका सारा काम हो जाएगा। आपके बाल रिग्रो भी करेंगे और आपके बाल काले भी होंगे, क्योंकि देखिए अनियन जो होती है ये हमारे बालों को रिग्रो करने में कमाल की होती है। ये हमारे हेयर फॉलिकल्स को एक्टिवेट करती है, उसके साथ साथ ये हमारे बालों को रिग्रो होने में, फास्टली रिग्रो होने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। अगर आप रेड अनियन या फिर शैलेट का यूज़ करते हैं अपने बालों में तो कभी भी आपको हेयर थिनिंग की समस्या नहीं होगी, ये आपके हेयर फॉलिकल्स को डीएक्टिवेट नहीं होने देती, डेड नहीं होने देती, जिससे कि उनमें से हमेशा नए नए बाल आते रहते हैं।
क्योंकि
तो इसीलिए इसमें मैंने एक रेड अनियन अच्छे से चॉप करके डाल लिया है। इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट लीफ का इस्तेमाल करूंगी, उसके बाद एक और इंग्रेडिएंट यूज़ होना है। तो अगर आप अपने बालों में बहुत हैवी हेयर ऑयलिंग भी नहीं करना चाहते तो भी ये रेमेडी आपके लिए बहुत अच्छी है। ऑयलिंग की तरह ही ये काम करेगी। किस तरीके से आगे मैं दिखाने वाली हूँ। इसमें आपको एक मुट्ठी के बराबर करी लीफ भी डालना है। करी लीफ हमारे बालों को काला बनाए रखने में बहुत हेल्प करती है, हमारे बालों को रिग्रो भी करती है, बालों की थिकनेस और लंबाई को भी इंक्रीज करती है। इसके अंदर विटामिन सी, विटामिन बी पाया जाता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि हमारे हेयर फॉलिकल में जो मौजूद होती हैं पिगमेंट सेल्स उनको एक्टिवेट रखता है, जिससे कि मेलानिन का प्रोडक्शन अच्छे से होता रहता है।
अब जैसे कि मैंने मैंने बताया कि इसमें आपको एक ऐसी चीज़ यूज़ करना है कि ये आपके बालों के लिए बहुत ही अच्छे से ऑयलिंग का भी काम करेगा। तो इसमें आपको कोकोनट डालना है। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ड्राई कोकोनट लिया हुआ है। कोकोनट के अंदर बहुत सारा नेचुरल ऑयल पाया जाता है जो हमारे बालों को बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज करता है। तो अगर आप इसको स्कैल्प में लगाते हैं ना तो आपकी स्कैल्प बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज हो जाती है। आपको एक्स्ट्रा ऑयलिंग करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि कोकोनट के अंदर सफिशियंट ऑयल होता है जितना कि आपके बालों को ज़रूरत होती है, ठीक है। इसीलिए आपको इसमें कोकोनट भी डाल देना है। उसके बाद थोड़ा सा और मैंने ऑरेंज का छिलका डाल दिया। नींबू का छिलका भी आप ले सकते हैं, उससे अनियन की स्मेल बहुत हद तक ख़त्म हो जाती है। सेवेंटी परसेंट तक अनियन की स्मेल ख़त्म हो जाएगी, बस थर्टी परसेंट बचेगी, तो उतना ही स्मेल नहीं आती, फिर आप बर्दाश्त कर लोगे। क्योंकि बहुत सारे लोग अनियन सिर्फ इसलिए यूज़ नहीं कर पाते क्योंकि उसमें से बहुत खतरनाक स्मेल आ रही होती है। तो अगर आप अनियन इस तरीके से यूज़ करते हैं तो आपके बालों में कोई खास अनियन की स्मेल नहीं रहेगी, बदबू नहीं आएगी। अभी आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे से ग्राइंडर में ग्राइंड कर लिया, स्ट्रेन कर लिया। अभी आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा हमारा हेयर मास्क बन के तैयार हो गया है। बेसिकली ये स्कैल्प मास्क है, इसका काम सिर्फ आपके स्कैल्प में है। पूरे स्कैल्प में इसे हम लोग लगाएंगे। ये हमारे बालों को रिग्रो भी करेगा और हमारे हेयर फॉलिकल्स को एक्टिवेट करने के साथ साथ हमारे हेयर फॉलिकल में मौजूद पिगमेंट सेल्स को एक्टिवेट करने का भी काम करता है, जिससे कि हमारे बाल नेचुरली काला होना शुरू हो जाते हैं। premature hair greying की समस्या को ख़त्म करने में ये बहुत ही कमाल की रेमेडी है। इसे अच्छे से पूरे स्कैल्प में लगाना है। और गर्मी का दिन आ रहा है, बहुत सारे लोगों के पास इतना टाइम नहीं होता कि ऑयलिंग कर पाएँ, तो उनके लिए ये बहुत अच्छी रेमेडी है क्योंकि ये ऑयल की तरह भी काम करती है। इसे अच्छे से पूरे स्कैल्प में आपको लगा लेना है, सिर्फ स्कैल्प में लगाना है। स्कैल्प में लगाने के बाद आपको सिर्फ एक घंटे इंतज़ार करना है। उसके बाद नेक्स्ट रेमेडी हम लोग अपने बालों में यूज़ करेंगे। तो ये जो रेमेडी है एक ही साथ बनानी भी है, एक ही साथ लगानी भी है। अभी आप देख सकते हैं ये जो बचा हुआ चीज़ है जिसको मैंने लोहे के बर्तन में डाल के साइड में किया हुआ था, उसका हम लोग यूज़ करने वाले हैं। ये रेमेडी हम लोग प्रिपेयर करने वाले हैं। एक बहुत ही अच्छा सा जेल बन के तैयार होने वाला है जो हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा है, बालों को काला बनाने के लिए बहुत अच्छा है। इसमें आपको डालना है पानी और कुछ नहीं डालना है इसमें। इसे हम गैस पे रखेंगे, अच्छे से पकाएंगे। तब तक पकाना है जब तक कि जो चावल है हमारा अच्छे से कुक नहीं हो जाता। तो धीमी आंच पे अच्छे से पका लीजिए इसको। जब ये पक जाएगा तब हम लोग गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे पूरी तरीके से ठंडा कर लेंगे। अभी आप देख सकते हैं ये अच्छे से बॉयल होने लगा है और इसका जो कलर है वो पूरी तरीके से चेंज हो गया है। इस लोहे के बर्तन में जितना आयरन है ना, वो आयरन इस हेयर मास्क के अंदर भी आ गया है। तो ये आयरन फोर्टिफाइड हो गया है, हमारे बालों को, हेयर फॉलिकल्स को एक्स्ट्रा आयरन भी मिलने वाला है। अच्छे से इसको ठंडा करने के बाद हम लोग ग्राइंडर में डालेंगे, ग्राइंड कर लेंगे, फिर मसलिन क्लॉथ की हेल्प से अच्छे से स्ट्रेन भी कर लेंगे। अभी आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे से स्ट्रेन कर लिया है। बहुत ही अच्छा सा हमारा जेल बन के तैयार हो गया है। इसके अंदर हेयर डार्कनिंग प्रॉपर्टी है जो आपके बालों को डार्क बनाने में, बालों का पिगमेंट रिस्टोर करने में बहुत ही कमाल की होती है। ये हमारे बालों को फोटो डैमेज, ऑक्सीडेटिव डैमेज से प्रोटेक्ट करके रखती है, जिससे कि हमारे बाल समय से पहले सफ़ेद नहीं होते। हमारे बालों को ये इन्वायरमेंटल डैमेज हो, चाहे कई बार होता है ना कि हमारे हेयर क्यूटिकल डैमेज हो जाते हैं और हमारे हेयर क्यूटिकल हमारे बालों का प्रोटेक्टिव लेयर होता है, अगर वो डैमेज हो गया तो फिर हमारे बाल बहुत जल्दी टूट जाते हैं। तो ये हमारे बालों के क्यूटिकल को रिपेयर करने के साथ साथ उनके ऊपर एक कोटिंग बिल्डअप कर देता है, जिससे कि हमारे बालों के क्यूटिकल डैमेज नहीं होते। मतलब कि इंस्टेंटली रिपेयर भी करता है हेयर क्यूटिकल को और फर्दर डैमेज से प्रोटेक्ट भी करता है, जिससे कि स्प्लिट एंड की समस्या नहीं होती, बालों का ब्रेकेज खत्म हो जाता है। इससे क्या होता है कि हमारे बालों की लंबाई भी धीरे धीरे करके इंक्रीज होना शुरू हो जाती है, क्योंकि कई बार होता है कि हमारे बाल एक पॉइंट पे आके रुक जाते हैं, वहाँ से लंबे नहीं होते। तो ये जो रेमेडी है ये हेयर ग्रोथ एक्सेलरेट करती है, हमारे बालों की लंबाई को भी इंक्रीज करती है। इसे अच्छे से लगाइए, लगा के सिर्फ एक घंटे इसे भी छोड़ना है नॉर्मल वाटर से, फिर हेयर वॉश कर लीजिए। आपके बालों में कमाल की शाइन आएगी, premature hair greying से आपके बाल बचेंगे। अगर आप इसे थोड़ी अर्ली एज में शुरू करेंगे बीस पच्चीस साल में, तो आपके बाल बहुत लंबे समय तक काले बने रहेंगे और आपके बालों की लंबाई, थिकनेस भी इंक्रीज होगी।
यूट्यूब चैनल पे हेयर के साथ साथ स्किन से रिलेटेड वीडियोस भी शेयर करती रहती हूँ। हाल ही में मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे एक बहुत ही अच्छी सी रेमेडी शेयर की है। बेसिकली इस वीडियो में दो रेमेडीज मैंने शेयर की हैं जो आपके स्किन के लिए कमाल की होती हैं, एंटी एजिंग की तरह काम करती हैं। जल्दी से आपके स्किन पे रिंकल्स, फाइन लाइंस नहीं आते अगर आप इस रेमेडी को अपने चेहरे पे लगाते हैं तो। ये रेटिनॉल की तरह काम करता है, लेकिन नेचुरल रेटिनॉल है ये। अगर आपने इस वीडियो को मिस कर दिया है तो यहाँ पे क्लिक करके अभी आप इस वीडियो को देख लीजिए। ये थी मेरी आज की वीडियो, मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छी लगी होगी। इस तरीके की और बहुत सारी वीडियो देखने में अगर आपको इंटरेस्ट है तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले और आप मेरी वीडियो मिस ना करें। अगर वीडियो अच्छी लगी तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि लाइक ज़रूर करिएगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।